जिननेंदर हम पहले आटे में घी डाल कर आटा ओसननेंगे, पंड़ा 20 मिन्ट रखेंगे, रखेंगे फिर टबब चढ़ाएंगे उक्तर गेस पर टबब चढ़ाएंगे, आटे की लोई बनाएंगे, लोई बनाकर छोटी सी रोटी बनाएंगे, छोटी सी रोटी बनाकर फिर उसमें सक्कट डालेंगे सक्कट डालकर उसमें हम गी डालेंगे थोड़ा सा फिर इसको जैसे पूरन पॉली कैसे बांगते हैं वैसे इसको हम ऐसे बांद देंगे बांद कर फिर उसको वापिस सुकाटा लगा के पले तन उसको बेलेंगे पले तन शिरफ एक बार लगाना ज्यादा नहीं लगाना बना के फिर तवे को देखेंगे वह थोड़ा सा तब गया ज्यादा तेज नहीं होना चाहिए फिर उसको तवे पर डालेंगे फिर फिर उसको थोड़ी देंगे उलट देंगे फिर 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 में अधने घ्यादा ज्यादा थोड़ा सा सिख जाएंगे तब उस पर गी लगाएंगे गी लगाके ज्याधा तेज नहीं होना तबा और ज्यादा कोट गरेश बीटेज नहीं होना नहीं तो चार अंदर जल जाए खारी हो जाएगी फिर रप्लिख स्थाल पेर पर उसमें फिर थोड़ा गी लगाएगे इंदे वो थाड़के होगी, बस यह सिक्कर तयार हो गई, यह सिक्कर इसको फ्लेट में रख देंगे, यह एक नानी का नुक्सा, धन्यवाद बादे, धन्यवाद,